Drew McIntyre ने स्मैकडाउन में roman reigns के ऊपर अटैक कर दिया और ये दावा कर दिया कि वो क्लैश एट the castle में roman reigns को हरा के अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन बन जाएंगे। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम ये पता करते हैं कि क्या Drew McIntyre के क्लैश एट the castle में जीतने के कितने परसेंट चांस है और क्या Drew McIntyre सच में roman reigns को हरा के अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन बन सकते हैं या नहीं। तो आइए दोस्तों, अब करते हैं वीडियो को शुरू और जानते हैं कि क्या होगा जब क्लैश एट the castle में roman reigns और Drew McIntyre एक दूसरे के आमने सामने आएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है और शेयर नहीं किया है तो कर दीजिए प्लीज, और चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए अब करते हैं वीडियो को शुरू। Drew McIntyre का ये सपना था कि वो wwe चैंपियन बन जाए और Drew McIntyre का ये सपना पूरा भी हुआ जब Drew McIntyre ने ब्रॉक लेसनर को हरा दिया और Drew McIntyre बन गए wwe चैंपियन। लेकिन उस वक्त कोविड आया हुआ था और Drew McIntyre को वो पुश नहीं मिला जो पुश वो चाहते थे, क्योंकि wwe फैंस तो वहां थे ही नहीं जब Drew McIntyre WWE चैंपियन बने थे। wwe फैंस जब wwe में लौट के आए तब तक Drew McIntyre के हाथों से wwe टाइटल जा चुका था और तब से Drew McIntyre आज तक ये कोशिश कर रहे हैं कि वो wwe चैंपियन बन जाए wwe फैंस के सामने और उसके बाद उन्हें wwe फैंस का रिएक्शन देखना है और उनका सपोर्ट देखना है कि वो Drew McIntyre को कितना सपोर्ट करते हैं। लेकिन Drew McIntyre का ये सपना अभी तक पूरा नहीं हुआ है। Drew McIntyre स्मैकडाउन में ड्राफ्ट हुए और तब से वो चाहते हैं कि वो roman reigns को अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए चैलेंज करे और फाइनली Drew McIntyre को ये मौका क्लैश एट the castle में मिल रहा है और क्लैश एट the castle में roman reigns और Drew McIntyre का मैच हो रहा है अनडिस्प्यूटेड टाइटल के लिए। लेकिन सवाल ये है कि क्या Drew McIntyre Roman Reigns को हरा पाएंगे या नहीं। देखिए दोस्तों, इस बात के चांसेस काफी कम है कि Drew McIntyre Roman Reigns को हरा के अनडिस्प्यूटेड चैंपियन बन जाएंगे। इसके दो रीजन है। पहला तो ये कि Drew McIntyre के बाद जब से wwe टाइटल था तो wwe उतना अच्छे से रन नहीं कर रहा था, तो wwe बोरिंग हो चुका था। तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि Drew McIntyre को एक बार फिर से टाइटल देके wwe वो गलती करेगी। और दूसरा रीजन ये है karrion kross. Karrion Kross जब तक इस कहानी में इन्वॉल्व है तब तक तो Drew McIntyre टाइटल जीत ही नहीं सकते। लेकिन यहाँ पर हमें एक ट्विस्ट देखने को मिल सकता है। वो ट्विस्ट ये है कि ट्रिपल एच जब से wwe के क्रिएटिव कंट्रोल में आए तो बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जिसके होने की कोई उम्मीद नहीं थी। तो ऐसा भी हो सकता है कि ट्रिपल एच के क्रिएटिव कंट्रोल में Drew McIntyre बन जाए roman reigns को हरा के अनडिस्प्यूटेड wwe चैंपियन और उसके बाद ऑस्टिन थ्योरी Drew McIntyre के ऊपर अपना money in the bank cash in कर दे। तो दोस्तों, आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है, क्या Drew McIntyre undisputed चैंपियन बन पाएंगे या नहीं। और कमेंट में ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। Thank you and good bye.